Soybean processors association of India, SOPA के अनुसार 2024 खरीफ सीजन के लिए भारत का सोयाबीन उत्पादन 6 परसेंट बढ़कर 125.8 लाख टन होने का अनुमान है, जो अधिक पैदावार के कारण देखने को मिल रहा। दरअसल अनुकूल मौसम और खेती के तरीकों की मदद से अनुमानित उपज पिछले साल के 1002 किलोग्राम से बढ़कर एक किलोग्राम प्रति हेक्टेयर हो गई है। मध्य प्रदेश, महाराष्ट्र और राजस्थान, जो सोयाबीन के शीर्ष उत्पादक राज्य हैं, ने रकबे में कुछ गिरावट के बावजूद उत्पादन में वृद्धि दिखाई दी है। फिलहाल महाराष्ट्र में अंतरफसल और मध्य प्रदेश में मक्का की ओर रुख के कारण सोयाबीन की खेती के तहत कुल क्षेत्रफल 118.318 लाख हेक्टेयर होने का अनुमान है, जो सरकार के 127.138 लाख हेक्टेयर के आंकड़े से कम है। भारत में सोयाबीन की कीमतों में हाल ही में मिश्रित रुझान देखने को मिले हैं, जिसमें 2024 खरीफ सीजन के लिए उत्पादन में 6 परसेंट की वृद्धि की उम्मीद है। Soybean processors association of India के अनुसार उत्पादन पिछले साल के 118.74 लाख टन से बढ़कर 125.8 लाख टन तक पहुंचने का अनुमान है। उच्च उत्पादन अनुमानों का श्रेय अनुकूल मौसम की स्थिति और कृषि पद्धतियों को दिया जाता है, जिसके कारण पिछले साल प्रति हेक्टेयर 1002 किलोग्राम से उपज में सुधार हुआ है और यह एक किलोग्राम प्रति हेक्टेयर हो गई है। माना जा रहा है कि खासकर फसल की कटाई के दौरान कीमतों पर दबाव बढ़ने की संभावना। वही माना ये भी जा रहा है कि सोयाबीन के रकबे में मामूली गिरावट से कीमतों में तेजी का अनुमान लगाया जा सकता है। सोपा के सर्वेक्षण से पता चलता है कि कुल रकबा 118.318 लाख हेक्टेयर है, जो सरकार के 127.138 लाख हेक्टेयर के अनुमान से काफी कम है। महाराष्ट्र में अंतरफसल और मध्य प्रदेश में मक्का की ओर रुझान के कारण रकबे में कमी आई है। नतीजतन, अगर उम्मीद से कम रोपण के बीच सोयाबीन की मांग मजबूत बनी रहती है तो कीमतों को कुछ समर्थन मिल सकता है। सोयाबीन बाजार को प्रभावित करने वाली अन्य खबरों में प्रमुख राज्यों में उत्पादन में अनुमानित वृद्धि शामिल है। मध्य प्रदेश में उत्पादन बढ़कर पचपन दशमलव तीन नौ लाख टन होने की उम्मीद है, जबकि महाराष्ट्र का उत्पादन बढ़कर पचास दशमलव एक छह लाख टन होने वाला। राजस्थान में पैदावार में मामूली वृद्धि के साथ उत्पादन दस दशमलव पाँच दो लाख टन होने का अनुमान है। इन कारकों से निकट भविष्य में कीमतों में उतार चढ़ाव होने की संभावना। Bureau report, Market Times TV.